राधे राधे मित्रों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जिन लोगों का नाम अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के सी अक्षर से शुरू होता है, जैसे किन्हीं का नाम चंदन होगा, किन्हीं का नाम चांदनी होगा, तो जो C नाम वाले लोग होते हैं उनके लिए 2024 से 2030 तक का समय कैसा रहेगा, आने वाले सात वर्षों में आपके जीवन में क्या-क्या होने वाला है। वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है तो बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा। वीडियो के लास्ट में आने वाले वर्षों का एक अनोखा टोटका है तो आपको उसे भी सुनना है और आजमाना है, ताकि आने वाले वर्षों में आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं हो। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं आपके आने वाले वर्षों के बारे में। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके लव लाइफ के बारे में, यानी कि आपके प्रेम जीवन के बारे में। तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा मजबूत और बेहतर होगा। आने वाले वर्षों में प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। अगर आपके प्रेम संबंध में कहीं कोई परेशानी थी, कोई समस्या थी, तो आप चिंता बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आने वाले वर्षों में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। लेकिन प्रेम संबंध के मामलों में आपको ईमानदार होना होगा, वफादार होना होगा और अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका के साथ में छल कपट करने से, झूठ बोलने से, धोखाधड़ी करने से आपको बचना होगा, क्योंकि अगर आप उनके साथ में कोई धोखाधड़ी करते हैं तो आपका प्रेम संबंध कमज़ोर हो जाएगा या समाप्त हो जाएगा और ऐसे वक्त में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो इन बातों पर आपको ध्यान देना है और प्रेम संबंध में छल कपट बिल्कुल भी नहीं करना है। मित्रों, अगर आपके सेहत की बात की जाए तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका समय ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। आने वाले वर्षों में अगर अपने स्वास्थ्य के प्रति, अपने सेहत के प्रति आप लापरवाही करते हैं तो आपका स्वास्थ्य आपका साथ बिल्कुल भी नहीं देगा। आप में से जो भी लोग आने वाले समय से पहले बीमार थे, अगर आपके सेहत में कहीं कोई परेशानी थी तो आने वाले वर्षों में आपको लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करना है। अपने रहन सहन, अपने खान पान के प्रति आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहना होगा। जिन चीज़ों के सेवन से आपका स्वास्थ्य खराब हो जाता हो, जिन चीज़ों को खाने पीने से आपका स्वास्थ्य बिगड़ जाता हो, तो आने वाले वर्षों में ऐसे वस्तुओं को आपको एकदम दूर करना है, खाना बिल्कुल भी नहीं है। जिन चीज़ों को खाने से आपका पाचन तंत्र भी खराब हो जाता हो तो ऐसे वस्तुओं को भी आपको त्यागना होगा, अन्यथा आने वाले वर्षों में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा।
मित्रों, आप में से जो भी लोग व्यापारी हैं, खुद का काम करते हैं, तो व्यापार के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा हुआ रहने वाला है। मंगल देवता आपके कामकाज के क्षेत्र में आपको थोड़ा बहुत परेशान अवश्य करेंगे। अगर अपने कामकाज में आप किसी और इंसान पर निर्भर हो जाते हैं, खुद से काम करना बंद कर देते हैं, तो कामकाज के क्षेत्र में आपकी उन्नति ज़्यादा नहीं होगी। कामकाज में अपने सहकर्मियों के साथ में सामंजस्य बैठाने में आपको परेशानी का सामना करना होगा। तो इन बातों पर आपको ध्यान देना है और कामकाज के क्षेत्र में आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर किसी भी काम को करना है तो उस काम को करेंगे, परंतु उस काम को करने से पहले उसके बारे में सारी बातों को पता करते हैं। उस काम को करने से इनको क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, ये इन बातों पर बहुत ज़्यादा विचार करते हैं और विचार करने के बाद ही किसी भी प्रकार का कोई भी फैसला करते हैं, अन्यथा आने वाले वर्षों में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इसके बाद बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में आपके पारिवारिक जीवन में मांगलिक कार्य, शुभ कार्य बहुत ज़्यादा होगा। आपके घर परिवार में धार्मिक कार्य भी होगा। आपके घर का जो माहौल होगा वो बहुत ज़्यादा धार्मिक होगा। लेकिन राहु केतु के कारण आपके परिवार का वातावरण कभी-कभी बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाएगा, यानी घर परिवार का माहौल तनावग्रस्त हो जाएगा और घर के लोग आपस में ही उलझ जाएंगे और परिवार के शांति को भंग कर देंगे। तो ऐसे वक्त में आपको सावधान होना होगा और अपने घर के माहौल को, परिवार के वातावरण को आपको अच्छा बनाना होगा, अन्यथा परेशानी का सामना आपको करना पड़ सकता है। तो इन बातों पर आपको ध्यान देना है। मित्रों, यही था आपके आने वाले सात वर्षों का राशिफल। अब जानते हैं आपके उपाय के बारे में। तो आपको आने वाले वर्षों में प्रत्येक मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करना है और साथ में बजरंग बाण का पाठ भी आपको ध्यान से करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले वर्षों में आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी और आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत और बेहतर हो जाएगा। मित्रों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूँ सारी बातें क्लियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा, साथ में चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय महादेव आप कमेंट कर दें, वीडियो को हर जगह शेयर कर दीजिएगा। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।